नमस्कार, मैं आंचल, आप देख रहे हैं Today24 News. आइए नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर।
श्री शिव शक्ति मंदिर ट्रस्ट, अग्रवाल युवा संघ संस्कृति एवं गौ सेवक परिवार के सौजन्य से आयोजित तिनसुकिया के गौशाला में गोपाष्टमी विधिवत ढंग से पालन किया गया। गौ सुरक्षा की मन्नत और संकल्प के साथ 2100 दिए प्रज्वलित किए गए। ऐसे में मालूम हो कि गोपाष्टमी समारोह का मुख्य आकर्षण मेरठ से पधारे आचार्य श्री अनिल जी जानी के कंठों से निकले मधुर भजनों के साथ साहिल डांस ग्रुप कोलकाता के कलाकारों द्वारा प्रस्तुत रासलीला ने उपस्थित श्रद्धालुओं का मन मोह लिया। दर्शकों को मालूम हो कि दिवाली के बाद कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की अष्टमी को गोपाष्टमी मनाई जाती है। पौराणिक मान्यताओं के मतानुसार माता यशोदा ने बालकृष्ण को इसी तिथि को पहली बार गाय चराने वन को भेजा था। आज भी हिंदू समाज में गाय का विशेष महत्व है। आज के दिन देश भर के हिंदू गौ माता की विशेष सेवा करते हैं। दर्शकों को आज ये भी बताते चले कि तिनसुकिया गौशाला के साथ शिव भक्त बाबा कालिदास का प्रगाढ़ संबंध है। दो दिवसीय गोपाष्टमी के आयोजन में बाबा कालिदास भी उपस्थित हुए। आपको बता दें कि बाबा कालिदास जी के पूरे विश्व में सैंतीस आश्रम है और सांपला का आश्रम उनमें से एक है। बाप कालिदास गौ सेवा को बहुत महत्व देते हैं। बाबा के पास तैंतीस हजार से भी अधिक गाय है। साथ ही इन मासूम गायों की सेवा निस्वार्थ भाव से की जा रही है। आपको बता दें कि बाबा कालिदास सन उन्नीस सौ चौरासी से अन्न और जल के बिना रह रहे हैं। सूर्य उदय और सूर्यास्त से पहले बाबा केवल नारियल का पानी पीते हैं। यही सिलसिला सन उन्नीस सौ चौरासी से चला आ रहा है। बिन अन्ना और बिना जल के दशकों से जी रहे बाबा कालिदास किसी चमत्कार से कम नहीं है। शिवभक्त बाबा कालिदास के अनुयायियों की संख्या न केवल देश में बल्कि विदेशों में भी अगणन है। तिनसुकिया से अरुण कुमार जैन के साथ कैमरा पर्सन मूना घटवार की रिपोर्ट।
ये हमारा परम सौभाग्य है। हम विगत कई वर्षों से गोपाष्टमी का महा आयोजन करते आ रहे हैं। तिनसुकिया गौशाला में दिन प्रतिदिन ये गौशाला चारों तरफ से बढ़ रही है और हमारे गोपालक जितने भी हैं तिनसुकिया में, हम सब एकत्रित करके दो दिन का भव्य आयोजन आज किए हैं और सब खुशियाँ आप देख पा रहे हैं कितने लोग खुश हैं। और इसी के साथ मैं आपको जानकारी देते हुए हमारे यहाँ पे 300 गायों का सदा हम सेवा गोपाल करते रहते हैं और तिनसुकिया वासी इससे धन्य है।
गोपाष्टमी का इस शुभ अवसर पर यही बोलना चाहते हैं, गौ सेवा सर्वश्रेष्ठ सेवा है। गौ हमारा भारत का रत्न है। इस रत्न को ऋषि महर्षि ने इसको कामधेनु बोल करके इनको बताया गया। आज गोपाष्टमी भगवान श्री कृष्ण ने गोपाष्टमी का पर्व को मनाए हुए हैं। आज हमारा तिनसुकिया गौशाला परिसर में तिनसुकिया गौशाला परिवार शिव शक्ति मंदिर ट्रस्ट का अंतर अंतर्गत सभी ने, भक्त समाज ने आज हमारे अनिल जी महाराज वहाँ यूपी मेरठ से पधारे हैं। उनका सानिध्य में उनका संगीतकार काफ़ी आए। बहुत अच्छी तरह कारण से यहाँ यहाँ संकीर्तन, संगीत और एक तरह से रासलीला हुआ है। इसे यहाँ का जनता जनार्दन।
अभी के लिए बस इतना ही। बने रहिए Today24 News के साथ।